जो बीटा प्लेटेड शीट्स होती हैं, जो अल्फा हेलिक्स था उसमें क्या था कि एक ही पॉलीपेप्टाइड चेन है, ठीक है, बट बीटा प्लेटेड शीट्स में ऐसा नहीं होगा। बीटा प्लेटेड शीट्स में जिगजैग वे में दो पॉलीपेप्टाइड चेन्स होती हैं, ठीक है। तो वहाँ पर क्या हो रहा था, वहाँ पर हो रही थी inter chain hydrogen bond, sorry intra chain hydrogen bonding, ठीक है, तभी तो वो structure बन रहा था, ठीक है। जब बॉन्डिंग हुई एक चेन के बीच में तो अल्फा हेलिकल structure बन गया, एक स्पाइरल structure, ठीक है, क्योंकि इस structure, ये जो ये पर्टिकुलर ज्योमेट्रिकल structure, structure फॉर्म हुआ है, ये क्यों फॉर्म हुआ है, बिकॉज बॉन्डिंग के बीच में ना कुछ ना कुछ फोल्डिंग हो रही है, कुछ कुछ जो अमीनो एसिड रेसिड्यूज हैं उनके बीच में इंटरेक्शन हो रहा है, तभी एक स्पेसिफिक शेप एक्वायर करी है, ठीक है। तो ऐसी जो दो पॉलीपेप्टाइड अगर चेन ले रहे हैं हम बीटा प्लेटेड शीट्स में, तो ये कैसे होंगे, कैसे अरेंज्ड होंगे, कुछ ना कुछ बॉन्डिंग हो रही होगी इनके बीच में, है ना, वरना ये दो सेपरेट सेपरेट चेन होती, ठीक है। तो यहाँ पर हमें क्या देखने को मिलता है, यहाँ पर हमें इंटर चेन बॉन्डिंग देखने को मिलती है, ठीक है। तो अल्फा हेलिक्स में इंट्रा चेन हाइड्रोजन बॉन्डिंग है, जबकि यहाँ पर इंटर चेन यानी दो चेन्स के बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग देखने को मिल रही है, ठीक है। और जैसे एक जो अल्फा हेलिक्स था, अल्फा हेलिक्स एक स्पाइरल structure है, ठीक है, एक्सटेंडेड structure नहीं है, ठीक है, फुल एक्सटेंडेड नहीं है। बट जो बीटा प्लेटेड शीट होते हैं वो ऑलमोस्ट फुल एक्सटेंडेड होती है, उसके अंदर, अंदर जो ये पेप्टाइड चेन्स हैं, ठीक है, ये लगभग फुल एक्सटेंडेड है, बस जिगजैग वे में अरेंज्ड है, बट एक्सटेंडेड पूरी है लगभग, क्लियर। और इसकी बात हो गई। अब देखो क्या होता है कि जैसे हमने बात करी अमाइनो एसिड जो एडजेसेंट स्ट्रैंड्स हैं वे पैरेलली भी रन कर सकते हैं या फिर एंटी पैरेलल भी रन कर सकते हैं। अब इससे मतलब क्या हुआ, ठीक है, कि हमने कहा दो पॉलीपेप्टाइड चेन से मिलकर बना है जो बीटा प्लेटेड शीट है, ठीक है। अब लेट मैं इसमें L type of amino acid ले लेता हूँ, ठीक है, जिसमें क्या होगा कि एक साइड इसमें लेफ्ट जो लेफ्ट साइड होगा वहाँ पर क्या होगा, एमाइड ग्रुप प्रेजेंट होगा, ठीक है, लेफ्ट साइड में, क्लियर। और यहाँ पर मैं लेता हूँ डी टाइप के, ठीक है, तो मतलब यहाँ पर जो अरेंजमेंट चल रहा होगा वो इस डायरेक्शन में चल रहा होगा और यहाँ पर अरेंजमेंट चल रहा होगा इस डायरेक्शन में, ठीक है। दोनों ही पॉलीपेप्टाइड चेन एक डी से बनी है एक एल से बनी है, ठीक है। लेकिन अब ये क्या है, ये अपोजिट डायरेक्शन में है, ठीक है, ये अपोजिट डायरेक्शन में जा रही है। और अगर ये सेम डायरेक्शन में जा रही होंगी, ठीक है, तो हम कह-, तो हम कहेंगे कि ये पैरेलल है, क्लियर। तो अगर ये सेम डायरेक्शन में है एडजेसेंट स्ट्रैंड दोनों, ठीक है, तो हम कहेंगे ये पैरेलल बीटा शीट्स हैं, और अगर ये अपोजिट में है तो हम कहेंगे एंटी पैरेलल बीटा शीट्स हैं, ठीक है। जो एंटी पैरेलल बीटा शीट्स होती हैं वे ज़्यादा स्टेबल होती हैं, एंटी पैरेलल बीटा शीट्स ज़्यादा स्टेबल होती हैं किनसे, पैरेलल बीटा शीट्स। और इसका एक, इसका एक रीज़न भी है क्यों। तो जैसे आपको इस फिगर में मैं शो करता हूँ कि ये किसका एग्जाम्पल है, ये एंटी पैरेलल बीटा शीट्स का एग्जाम्पल है और एक ही है राइट में पैरेलल बीटा शीट्स का एग्जाम्पल, ठीक है। तो आप इसमें देख सकते हो कि अगर हमारा ये एक अमाइनो एसिड है, ठीक है, नहीं ये नहीं, हम इसे लेते हैं यहाँ से ये वाला एक कंप्लीट अमाइनो एसिड, ठीक है, एक रेसिड्यू ले लिया हमने और ये दूसरा रेसिड्यू है इसके अंदर ही एडजेसेंट स्ट्रैंड में। तो देखो दोनों के, अब हम कहना ये एंटी पैरेलल है, क्यों एंटी पैरेलल है, ठीक है, कि इस साइड जो है जो कार्बोक्सिल ग्रुप है, ठीक है, उसके अपोजिट साइड यहाँ पे एमाइड आ रहा है, ठीक है, कि ये इस डायरेक्शन में चल रहा है, ये इस डायरेक्शन में चल रहा है, ठीक है, तभी तो आएगा, वरना अगर पैरेलल होगा, अगर सेम सेम होगा, सेम सेम डायरेक्शन में आएगा तो पैरेलल कहलाएगा, समझ रहे हो आप। तो एंटी पैरेलल क्यों ज़्यादा फेवरेबल है, ठीक, एंटी पैरेलल से ज़्यादा फेवरेबल है। अब आप देख सकते हो इसके अंदर कि जो पैरेलल है इसके अंदर बॉन्डिंग कैसी हो रही है, बॉन्डिंग बिल्कुल लीनियर नहीं है। क्यों नहीं लीनियर नहीं है? बिकॉज कार्बोक्सिल ग्रुप के सामने एडजेसेंट स्ट्रैंड में कार्बोक्सिल ग्रुप आ रहा है और उनके बीच तो पेप्टाइड बॉन्ड, उनके बीच तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग नहीं होती। हाइड्रोजन, हाइड्रोजन बॉन्डिंग किसके बीच होती है? एक अमाइनो एसिड रेसिड्यू का कार्बोक्सिल ग्रुप होगा और दूसरे का एमाइड ग्रुप होगा, ठीक है, उस, उन, इसके ऑक्सीजन और इसके हाइड्रोजन के बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग होगी, ठीक है। तो यहाँ पर लीनियर नहीं हो पा रही है, ठीक है, एक साथ नहीं है एक जगह पर, ठीक है, तो थोड़ी टेढ़ी हो रही है। तो जबकि एंटी पैरेलल में क्या होगा, बिकॉज वो एंटी पैरेलल पैरेलली अरेंज्ड है, तो उस एक अमीनो एसिड रेसिड्यू के जो कार्बोक्सिल ग्रुप होगा उसके सामने ही आ जाएगा दूसरे अमीनो एसिड जो एडिशन स्ट्रैंड में अमीनो एसिड रेसिड्यू प्रेजेंट है उसका एमाइड ग्रुप। तो अब यहाँ पर को लीनियर बॉन्डिंग हो रही है, ठीक है, इसलिए स्टेबल कौन होगा, एंटी पैरेलल ज़्यादा स्टेबल होगा। सो आई होप आपको क्लियर हो गया वाली चीज़। अब जो एडजेसेंट अमीनो एसिड रेसिड्यूज होता है उनके बीच में डिस्टेंस कितना होता है, उनके बीच में डिस्टेंस होता है 3.5 एंगस्ट्रॉम का, ठीक है। अब जैसे अल्फा हेलिक्स के में था कि कुछ अमीनो एसिड उसे फेवर करेंगे तो उसमें ज़्यादातर पाए जाएंगे, और कुछ ऐसे अमीनो एसिड होंगे जो उसकी structure का फेवर नहीं करेंगे तो उसमें सबसे कम मात्रा में पाए जाएंगे, ठीक है, कि बहुत रेयरली प्रेजेंट होंगे या बहुत कम मात्रा में होंगे। तो जो वैलीन होता है और आइसोल्यूसिन है ये बीटा स्ट्रैंड्स में पाए जाते हैं, इनमें से भी मोस्टली जो वैलीन होता है वो पाया जाता है, ठीक है। तो ये बात पूछते हैं, ठीक है, एमसीक्यूज वगैरह में आ जाते हैं कि कौन से फेवर करते हैं और कौन सा लीस्ट फेवरेबल है, वह है प्रोलीन, ठीक है। एग्जाम्पल्स की हम बात करें तो पैरेलल बीटा शीट्स जैसे फ्लेवोडॉक्सिन में पाई जाएगी, ठीक है, anti parallel beta sheets silk fibroin में पाई जाएंगी, एंड कार्बोनिक एनहाइड्रेज जो है उसके अंदर पैरेलल बीटा शीट्स भी मिल जाएंगी and anti parallel beta sheets भी मिल जाएंगी, ठीक है बच्चे। अब हम बात करते हैं टर्न्स एंड बेंड्स की। तो जैसे हमने अब तक दो secondary structures पढ़ लिए, ठीक है, दो secondary structures हम स्टडी कर चुके हैं, तो अल्फा हेलिक्स है, एक बीटा प्लेटेड शीट्स है, ठीक। अब जो रिमेनिंग secondary structure है, मैंने आपको बताया था कि टर्न्स, बेंड्स, लूप्स जो होते हैं ये क्या काम करते हैं, ये दो secondary structures को ज्वाइन करने का काम करते हैं, ज्वाइन करने का, ठीक है। जैसे आपको इस फिगर में शो हो रहा है, इस फिगर में ये क्या कर रहे हैं, इन दो स्ट्रैंड्स को जोड़ रहे हैं, ठीक है। तो इससे, इससे फ़ायदा क्या हुआ, इससे फ़ायदा हुआ कि अगर हाँ, इससे हम फोल्डिंग करवाए प्रोटीन की, ठीक है। अगर ये ऐसे फैले फैले हुए थे, ठीक है, अब इनकी वजह से हमने क्या कर दिया, फोल्ड कर दिया हमने इन्हें, ठीक है, फोल्ड कर दिया इन्हें ज्वाइन करने के बाद। जैसे ये हो गया, ये पास पास आ गए, तो हम अल्टीमेटली जब हम प्रोटीन फोल्डिंग कर रहे हैं, ठीक है, उसमें हमें हेल्प मिलती है इससे, और इससे जो शॉर्ट सेगमेंट है हम उन्हें जोड़ पाते हैं, ताकि जब शॉर्ट सेगमेंट जोड़ जोड़ के एक बड़ा पॉलीपेप्टाइड चेन बना सके, ठीक है। तो हम जो शॉर्ट सेगमेंट्स हमने secondary structure में पढ़ा है उसे हम ज्वाइन करते हैं किन से, टर्न से और बेंड से। लूप्स भी सेम फंक्शन करते हैं, हम देखेंगे जो लूप्स होते हैं, लूप्स का भी सेम फंक्शन है, ये भी क्या करते हैं, secondary structures को ज्वाइन करते हैं, बस इनमें एमिनो एसिड रेसिड्यूज थोड़े ज़्यादा होते हैं, यानी ये लॉन्ग सेगमेंट है, ठीक है, ये लॉन्ग सेगमेंट होते हैं, जबकि जो टर्न्स एंड बेंड्स है कंपैरेटिवली शॉर्ट एमिनो एसिड, देखो three to four amino acid residue से ही बने हैं खाली, ये शॉर्ट सेगमेंट्स हैं, ठीक है। तो फंक्शन क्या है इनका, secondary structures, structures को ज्वाइन कर रहे हैं और साथ में, और साथ में क्या करना है, प्रोटीन फोल्डिंग में हेल्प कर रहे हैं, ठीक है। अब इसमें भी आपको डिफरेंट डिफरेंट टाइप के टर्न्स मिल जाएंगे। फॉर एग्जांपल बीटा टर्न जो सबसे ज़्यादातर पाया जाता है, gamma turn and alpha turn, ठीक है। जो बीटा टर्न होता है उसमें क्या होता है, अ, जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग होएगी, ठीक है, यहाँ पर भी स्टेबलाइजेशन हाइड्रोजन बॉन्डिंग से ही होगा, ठीक, क्योंकि ये भी कुछ त-, कुछ लेवल तक फोल्डेड है ना, कुछ लेवल तक ये ऐसे घूम रहा है, देखो, ठीक है, ये भी ऐसे बेंट है, ये ऐसे लीनियर नहीं है। ऐसे लीनियर क्यों नहीं है, अब तक हम समझ गए होंगे कि कोई भी structure अगर ज्योमेट्रिकल structure बन रहा है तो वो क्यों बन रहा है, क्योंकि कहीं ना कहीं उनके रेसिड्यूज के बीच में कुछ ना कुछ बॉन्डिंग हो रही है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। वो अल्फा हेलिक्स में इंटर इंट्राचैन थी, बीटा प्लेटेड शीट्स में हाइड्रोजन बॉन्डिंग थी, इंटरचैन हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ठीक है। यहाँ पर भी जो है वो इसके जो अगर ये हमारा बीटा टर्न हुआ तो इसका जो फर्स्ट अमाइनो एसिड रेसिड्यू होगा, ठीक है, और जो इसका फोर्थ अमाइनो एसिड रेसिड्यू होगा, उनके बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही होगी, ठीक है। यानी फर्स्ट अमाइनो एसिड रेसिड्यू से जो फोर्थ है वो तीन रेसिड्यू से सेपरेटेड है, ठीक है, वही चीज़ लिखे यहाँ पर।
कि डोनर और एक्सेप्टर जो होगा थ्री रेसिड्यू से सेपरेटेड होगा, यानी फर्स्ट और फोर्थ के बीच में बॉन्डिंग हो रही है, किसमें, बीटा टर्न में, ठीक है। अगर हम बात करते हैं गामा टर्न की, गामा और अल्फा टर्न की, तो गामा और अल्फा टर्न में कैसे हो रहा है, गामा और अल्फा टर्न में गामा में टू रेसिड्यूज से सेपरेट, सेपरेटेड है, यानी तीन रेसिड्यूज से बना होगा, वन टू थ्री, ठीक है, तीन रेसिड्यूज से बना है, और बॉन्डिंग जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है वो फर्स्ट और थर्ड के बीच में हो रही है, तो थर्ड फर्स्ट से टू रेसिड्यूज से सेपरेटेड है, ठीक है, कंफ्यूज मत होना, ठीक है। बीटा में फोर है तो वन और फोर के बीच में बॉन्डिंग हो रही है, गामा में वन और थ्री के बीच में बॉन्डिंग हो रही है, ठीक है, इसमें वन और फाइव के बीच में बॉन्डिंग हो रही है, ठीक, तो इसलिए फोर रेसिड्यू से सेपरेटेड है, ठीक है। अब इसमें भी होगा, अब तक देखो प्रोलीन जो है वो अल्फा हेलिक्स में भी लीस्ट फेवरेबल में था, और जो बीटा प्लेटेड शीट्स थी वहाँ पर भी वो लीस्ट फेवरेबल में था, ठीक है। लेकिन जो टर्न्स होते हैं उनमें आप सबसे ज़्यादा अबंडेंटली कौन मिलता है, उसमें सबसे अबंडेंटली प्रोलीन मिलता है, और उसके बाद ग्लाइसिन का नंबर आता है, ठीक है। स्टेबलाइज्ड कैसा है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग, वो हमने डिस्कस ऑलरेडी कर, कर चुके हैं, ठीक है। और हमने बात करी जो बीटा टर्न होता है वो सबसे ज़्यादा फेवरेबल होता है, यानी सबसे ज़्यादा कॉमन यही पाया जाता है, ठीक है, ये भी हम डिस्कस कर चुके हैं। लूप्स भी हमने डिस्कस कर लिया कि वही सेम फंक्शन है secondary structures को। अब ठीक है, secondary और Supersecondary structure में कंफ्यूज मत होना, ठीक है, ये secondary structures है, तो ये भी ज्वाइन करने का काम करता है। बस इंपॉर्टेंट बात क्या है, लूप्स लॉन्ग सेगमेंट है, bends and turns short segment है, ठीक है। अब हम बात करते हैं Supersecondary structures की, जिन्हें मोटिफ के नाम से भी जानते हैं, ठीक। तो ये क्या होता है, जो हमारे हमने अभी secondary structures पढ़े हैं, यही ज्वाइन करके क्या फॉर्म करते हैं, Supersecondary structures, ठीक है। जैसे अभी हमने secondary structure पढ़े हैं, ठीक है, कि ये एक अल्फा, सॉरी, ये एक अल्फा हेलिक्स था, ये एक अल्फा हेलिक्स था, ठीक है, ये एक, अ, बीटा प्लेटेड शीट्स थी, ठीक है, ये टर्न्स हैं, बेंड्स, लूप्स, ठीक है, क्योंकि सेम फंक्शन है। अब हम क्या करेंगे, हम इन्हें जोड़ेंगे, ठीक, अब इन्हें जोड़ेंगे। अब मैंने क्या किया, इस अल्फा, दो अल्फा हेलिक्स ले लिए, ठीक है, और उन्हें ज्वाइन कर दिया, उन्हें ज्वाइन कर दिया। तो मैंने इन secondary structure से क्या फॉर्म किया, Supersecondary structure, इन्हें ज्वाइन करके तीन secondary structure लिए और उससे क्या बना दिया, Supersecondary structure, ठीक है। तो ये क्या कहला रहा है, हेलिक्स टर्न हेलिक्स, देखो हेलिक्स टर्न हेलिक्स, ठीक है। अब इसी इसी तरह से जो डिफरेंट डिफरेंट कॉम्बिनेशन होंगे secondary structures के, वो क्या फॉर्म कर रहे हैं, Supersecondary structures फॉर्म कर रहे हैं, जिन्हें हम मोटिव्स भी कह रहे हैं। तो हम यहाँ नाम देख लेते हैं कौन कौन से होते हैं, ठीक है। कुछ के मैंने फिगर्स भी आपको प्रोवाइड किए यहाँ पे, तो बीटा अल्फा बीटा मोटिफ, ठीक, अल्फा अल्फा मोटिफ, ये आपको फिगर में भी शो हो रहा है, ग्रीक की मोटिफ, ठीक है, ग्रीक की मोटिफ शो किया है, beta meander motif and beta barrel motif, ठीक है, ये वाला बीटा बैरल शो किया है। कुछ फिर क्या होता है, डीएनए बाइंडिंग मोटिफ्स भी होते हैं, ठीक है, जो डीएनए से बाइंड करते हैं। क्लियर, ये भी मोटिफ है, बस थोड़ा सा फंक्शन के बेसिस पे थोड़ा सा अलग से बता दिए, ठीक है। तो alpha helix turn helix motif, leucine zipper motif, zinc finger motif, ठीक है। तो ये जो इनके नियम है ये थोड़ा ध्यान रखना, ठीक है। अब हम बात करते हैं Tertiary structure की। जो Tertiary structure होगा इसमें मैंने क्या बताया था कि अब एक कंप्लीट पॉलीपेप्टाइड चेन को हम कंसिडर कर रहे हैं कि अब एक कंप्लीट पॉलीपेप्टाइड चेन बन गई फोल्डेड होने के बाद, ठीक है। तो अब ये एक थ्री डी structure बन गया हमारा, एक ये थ्री डी structure बन गया, ठीक है। तो अब ये जो थ्री डी कन्फर्मेशन कहलाती है इसे हम क्या कहते हैं, Tertiary structure, ठीक। और ये कैसे हुई है, जो प्राइमरी स्ट्रक्चर्स के बीच में इंट्रैक्शंस हो रही हैं, जो हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है, ठीक है, जो पेप्टाइड बॉन्ड हो रहा है, उससे ये एक पॉलीपेप्टाइड चेन बनी है। और ऐसे फोल्डेड क्यों हुई है, बिकॉज उसके बीच में कई सारे इंट्रैक्शंस हो रहे हैं। कौन कौन से इंट्रैक्शंस हो रहे हैं, ठीक है, वो देख लेते हैं। तो जो structure है ये फोल्ड क्यों हो पाया, बिकॉज इनके बीच में इतनी सारी बॉन्डिंग हो रही है। कौन कौन सी, हाइड्रोफोबिक इंट्रैक्शन हो रही है, ठीक है। ये कैसी बॉन्डिंग है, ये एक नॉन कोवलेंट बॉन्ड है, ठीक है। जो मेजर फॉर्म है वो यही है। इलेक्ट्रोस्टैटिक इंट्रैक्शंस हो रहे हैं, हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है, ठीक है। तो ये सब क्या है, एक पॉलीपेप्टाइड चेन जो होती है वो फॉर्म कर देगी, ठीक है, फोल्डेड पॉलीपेप्टाइड चेन होगी और थ्री डी कन्फर्मेशन होगी, ठीक है। इसमें ज़्यादा कुछ नहीं है। और बाकी कुछ जैसे वेंडरवॉल फोर्सेज है को, और कोवलेंट बॉन्ड्स में डाइसल्फाइड बॉन्ड्स हो गए, ठीक है। बॉन्ड्स ध्यान रखना क्योंकि जो भी एक फोल्डेड structure है वो फोल्डेड क्यों है, बिकॉज उस, उसके बीच में बॉन्ड्स बन रहे हैं, ठीक है। वरना अगर बॉन्ड्स नहीं होंगे तो वो वैसे ही एक लीनियर सीक्वेंस होगा जो primary structure था, ठीक है। अब डोमेन क्या होता है, तो ये जो प्रोटीन structure होता है उसका एक सेक्शन है, ठीक है, और इसे ये क्या करता है, सबस्ट्रेट से बाइंड करने में हेल्प करता है, ठीक है। एग्जाम्पल क्या हुआ, रॉसमैन फोल्ड डोमेन। अब हम बात करते हैं quaternary structure की, ठीक। Quaternary structure में क्या होता है कि जो Tertiary structure था वहाँ पर क्या था, वहाँ पर हमारे पास एक ही पॉलीपेप्टाइड चेन थी, ठीक है। अब एक से ज़्यादा अगर पॉलीपेप्टाइड चेन आ जाए, जैसे चार अगर पॉलीपेप्टाइड चेन आ जाए, फॉर एग्जांपल हीमोग्लोबिन में ऐसी होता है, ठीक है, तो फोर पॉलीपेप्टाइड चेन आ जाए, ठीक है, ये एग्रीगेट करके क्या बनाती है, quaternary structure फॉर्म करती है, ठीक। जो मेन हमारा टॉपिक था वो जो secondary structure है, Supersecondary structures हैं, वही था, ठीक है।
मतलब वही थोड़े डीप होते हैं और तो सब बहुत ईजी है, वो अल्फा हेलिकल structure समझना, वही सब समझना, ठीक है। ये तो बहुत ईजी है। Tertiary structure में एक पॉलीपेप्टाइड चेन होगी, quaternary structure में एक से ज़्यादा पॉलीपेप्टाइड चेन है, ठीक है। ये एग्रीगेट होकर quaternary structure फॉर्म कर रही है। और देखो अब ये हर एक पॉलीपेप्टाइड चेन, मैंने कहा ना चार हैं, देखो जैसे वन टू थ्री फोर, तो हर एक पॉलीपेप्टाइड इसमें क्या कहलाएगी, सब यूनिट। तो ये फर्स्ट सब यूनिट है, ये सेकंड है, ये थर्ड है, ये फोर्थ है, तो चार सब यूनिट है, ठीक है। अब ये मैंने पहले ही बताया था, ये सब यूनिट सेम भी हो सकती हैं और ये डिफर भी कर सकती हैं, ठीक है। ज़रूरी नहीं कि सेम टाइप की पॉलीपेप्टाइड चेन ही हो, ठीक है, ये सेम भी हो सकती हैं, डिफर भी कर सकती हैं, ठीक है। अब अगर ये सेम होती हैं, ठीक है, अब एक मल्टा सब यूनिट प्रोटीन है जिसके अंदर बहुत सारे पेप्टाइड चेन है, अगर वो सेम है तो हम क्या कहेंगे, ठीक है, हम कहेंगे ओलिगोमर्स, ठीक है। अगर सारे के सारे जो सब यूनिट्स हैं वो सेम है तो हम कहेंगे ओलिगोमर्स, ठीक है। और इन, इन आइडेंटिकल यूनिट्स को हम क्या नाम देंगे, प्रोटोमर्स, ठीक है। ये चार जो है पॉलीपेप्टाइड चेन ये कैसी हैं, अगर सिमिलर है तो हम इस प्रोटीन को क्या कहेंगे, इसे हम quaternary structure को ओलिगोमर्स, और हर एक इंडिविजुअल सब यूनिट को जो आइडेंटिकल है उसे हम क्या नाम देंगे, प्रोटोमर्स, ठीक है। और इनमें कौन-कौन से इंट्रैक्शंस हो रहे हैं, अगर इनके इंट्रैक्शंस की हम बात करें, इनमें इंट्रैक्शंस हो रहे हैं नॉन कोवलेंट, ठीक है, जैसे हाइड्रोफोबिक इंट्रैक्शन हुआ, हाइड्रोजन बॉन्डिंग हुई, इलेक्ट्रोस्टैटिक बॉन्ड हुआ, वेंडर वॉल फोर्सेस हुआ, ठीक है। अच्छा, एक और इम्पॉर्टेंट चीज़ है, टॉपिक एंड ही होने वाला है कि जैसे इंसुलिन होता है, ठीक है, हमने क्या बात कंडीशन शर्त रखी है यहाँ पर कि quaternary structure में एक से ज़्यादा पॉलीपेप्टाइड चेन्स होती हैं, ठीक है। तो एक इंसुलिन हार्मोन होता है, सबको पता होगा, ठीक है, पेनक्रियास के बीटा सेल सिक्रीट करते हैं। तो ये जो इंसुलिन हार्मोन का जब structure देखा, बिकॉज कई सारे हार्मोन प्रोटीन भी होते हैं, ठीक है, तो जो इंसुलिन है इसमें दो पॉलीपेप्टाइड चेन्स मिलती हैं। तो अब हम सीधा से क्या कहेंगे कि ये quaternary structure है, ठीक, हम क्या अनुमान लगाएँगे कि quaternary structure है, बट इंसुलिन quaternary structure नहीं होता। क्यों नहीं होता? बिकॉज इसमें, इसमें जो दो पॉलीपेप्टाइड चेन्स हैं वो कोवलेंट बॉन्ड, मैं कह रहा हूँ बॉन्डिंग का बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट है, ठीक है, इसमें जो, जो दो पॉलीपेप्टाइड चेन्स हैं वे कोवलेंट बॉन्डिंग से जुड़ी हैं, ठीक है। अगर स्पेसिफिकली करें कहें तो डाइसल्फाइड बॉन्ड, ठीक है, जो क्या है कोवलेंट बॉन्ड है, ये दोनों, दोनों पॉलीपेप्टाइड चेन्स उससे जुड़ी हैं। लेकिन हमने क्या बताया कि पॉलीपेप्टाइड जो यूनिट्स होती हैं वो किससे जुड़नी चाहिए, नॉन कोवलेंट बॉन्ड से। तो देखो इसलिए मैं अगर बॉन्डिंग का बहुत इंपॉर्टेंट है, भले ही एक से ज़्यादा पॉलीपेप्टाइड चेन्स हैं बट इंसुलिन तब भी quaternary structure नहीं होगा। क्यों? क्योंकि दोनों polypeptide chain non covalent bond से नहीं जुड़ी है, ठीक है।
तो यहीं तक हमारा जो स्ट्रक्चरल ऑर्गेनाइजेशन था proteins का वो कंप्लीट हुआ। आई होप आपको वीडियो समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड जो भी सारे वीडियोज़ हैं उन्हें शेयर करें ताकि औरों की भी हेल्प हो सके। एंड प्लीज़ डोनेट करें ओनली टेन रुपीज़ पर मंथ। इससे आपकी लाइफ में, मेरी लाइफ में एंड इस वर्ल्ड में डिफरेंस क्रिएट होगा। And I will be more motivated कि मैं आपको नोबल सर्विस प्रोवाइड कर सकूँ, better books and tech buy कर सकूँ। So thank you from Biology Bomb, see you next time, take care.